दोस्तों स्वागत है आपका एक और नए प्रॉपर्टी के वीडियो में। और आज का जो वीडियो है इसमें मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक 17.5 बाई 75 की डायमेंशन में बना हुआ बहुत ही प्यारा सा घर। यहाँ अभी मैं हूँ इसके लिविंग डाइनिंग एरिया की तरफ और अब हम यहाँ से डायरेक्ट चलेंगे इसके एलिवेशन की तरफ, वहाँ से फिर कंप्लीट हम इस हाउस का टूर करने वाले हैं। और ये जो हाउस है इसका फ्रंट 17.5 का है, डेप्थ इसकी 75 की है, टोटल 146 वर्ग गज में बनी हुई ये प्रॉपर्टी है। जयपुर में जो आपका 200 फीट बाईपास है, कमला नेहरू पुलिया है, वहाँ से बहुत ही नज़दीक ये प्रॉपर्टी है। धावास में ये प्रॉपर्टी लोकेटेड है। अब यहाँ पे आप जैसे सराउंडिंग एरिया देखते हैं घर के आसपास, तो बढ़िया यहाँ पे जो हाउस है बने हुए हैं। और ये जो हाउस है वेस्ट फेसिंग का है। अभी इसमें जो मेन आपका गेट है वो लगना बाकी है, बाकी अंदर जो काम होना है वो कंप्लीट आपका यहाँ पे हो चुका है। 30 फीट का फ्रंट में यहाँ पे रोड है। अब यहाँ पे आप पार्किंग एरिया देखेंगे तो आराम से आप इजीली यहाँ पे 2 कार पार्क कर सकते हैं। 15 बाई 15 की डायमेंशन में आपका पार्किंग एरिया यहाँ पे है। अब देखिए एलिवेशन आपने यहाँ पे हाउस का देखा, कलर वगैरह काफ़ी आपको डिफरेंट मिलने वाले हैं, स्टोन फिनिश के साथ में और एलिवेशन लाइट्स के साथ में आपको इसका जो फ्रंट का जो लुक है वो यहाँ पे दिया गया है। अब यहाँ पे पार्किंग एरिया में आप जो ऊपर का एरिया है ये देखेंगे तो ये देखिए इसमें लाइटिंग का खूबसूरत सा काम है और जो फिनिशिंग है वो वुडन फिनिशिंग के साथ में आपको ये लुक यहाँ पे दिया गया है। अब यहाँ पे आप साइड वॉल पे भी देखते हैं यहाँ, तो ये देखिए कंप्लीट जो वर्क है बहुत ही प्यारा सा आपको यहाँ तैयार करके दिया जा रहा है। साइड में आपका जो मीटर बॉक्स है उसके लिए जगह है। अब यहाँ पे तो ये जो एंट्रेंस है ये भी काफ़ी बड़ी साइज़ में यहाँ तैयार किया गया है, जिसमें कि ग्लास और ग्रिल्स का यूज किया है। अब आप जो मेन आपकी एंट्री है वहाँ पे देखेंगे तो नीचे की तरफ एक जगह यहाँ पे बनाई हुई है जहाँ पे शूज़ वगैरह आप इसमें अपने रख सकते हैं। और इसमें सीढ़ियों में यहाँ ग्रेनाइट का यूज किया गया है। अब देखिए डबल डोर आपको यहाँ पे तैयार करके दिए जा रहे हैं, जैसे बाहर की तरफ आपको एक ये डोर मिल जाता है, अंदर की तरफ आप देखेंगे बहुत ही प्यारी सी फिनिशिंग के साथ में ये आपका डोर मिलने वाला है। अब यहाँ से आप एंटर करते हैं तो यहाँ है आपका एक ड्राइंग एरिया, यहाँ आपने सोफ़ा लगा सकते हैं। सामने की तरफ एलईडी का पैनल आपका ऑलरेडी यहाँ पे लगाया हुआ है। देखिए हाउस में आपको जैसा दिखा रहा हूँ सेम एजिट आपको मिलने वाला है, सेमी फर्निश्ड आज का ये हाउस है। और अब देखिए ये जो पार्ट है आपका लिविंग डाइनिंग एरिया, ये भी बढ़िया सी डायमेंशन के साथ में है। इसकी जो एग्जैक्ट डायमेंशंस है वो मैं आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मेंशन करके दे दूंगा, वहाँ आप एग्जैक्टली देख सकते हैं कि बेडरूम की साइज़ क्या है, बाथरूम किस साइज़ का है, किचन किस साइज़ का है। इसमें एक बार जो सीलिंग का काम है, फोर सीलिंग का जो वर्क है वो आप एक बार देख लीजिए।
अब इस ग्राउंड फ्लोर का मैं आपको लेआउट अगर डिस्कस करूं तो देखिए लिविंग डाइनिंग एरिया के बाद में सामने की तरफ आपका बेडरूम है, अटैच में बाथरूम, और यहाँ पे आपका एक कॉमन बाथरूम है, साइड से स्टेयर्स है और सामने की तरफ किचन है। पहले एक बार आप यहाँ पे जो अपना बाथरूम एरिया दिया हुआ है, पाउडर रूम जो है, वो आप एक बार देखिए। देखिए फिनिशिंग का ही काम यहाँ पे चल रहा है, थोड़ा सा यहाँ पे काम अभी पेंडिंग है। जैसे मेन जो आपका गेट है वो यहाँ लगना बाकी है, कुछ अंदर की तरफ कलर पेंट का कुछ पेंडिंग है, तो वो भी जल्द ही यहाँ पे हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसी कुछ प्रॉपर्टी परचेज करना जयपुर में, वैशाली नगर के आसपास, 200 फीट बाईपास के आसपास, तो दावास की ये प्रॉपर्टी है, 146 वर्ग गज में बनी हुई है और इस प्रॉपर्टी की जो रेट है वो है 1.31 CR। और अब हम एक बार बेडरूम की तरफ मूव करते हैं तो बहुत ही बढ़िया डायमेंशन के साथ में, साइज के साथ में आपका ये बेडरूम है। और इसमें आप देखेंगे तो ऊपर की जो डिज़ाइंस है बहुत ही यूनिक, एंड एक जो वॉल है इस पे आपको वॉलपेपर का यूज यहाँ पे मिलने वाला है। एसी फिटिंग्स के पॉइंट जहाँ पे रिक्वायर्ड है वो यहाँ दिए गए हैं। साथ ही बेडरूम में आपको मिल जाता है अटैच्ड आपका बाथरूम एरिया। तो यहाँ पे आप देखिए बाथरूम टाइल वगैरह की फिनिशिंग बहुत ही प्यारी सी, कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छे, सेरा जैसी ब्रांडेड आपको यहाँ पे फिटिंग्स मिल जाती है। इस साइड में आपकी वेस्टर्न सीट दी है और अटैच्ड ही आपको यहाँ पे मिल रहा है। देखो ड्रेसिंग एरिया, वार्डरोब एरिया, और वार्डरोब का जो यहाँ पे पार्टीशन दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड में ग्रेनाइट का यहाँ पे यूज किया गया है। पीछे की तरफ वेंटिलेशन के लिए एग्जॉस्ट वगैरह लगाने के लिए भी यहाँ पे साइड में जगह है, जो कि बैकयार्ड के एरिया की तरफ ओपन होती है। अब यहाँ आप देखेंगे तो जो बैकयार्ड का आपका एरिया है वो अराउंड 4 बाई 9 की साइज़ में है और यहाँ पे आप वॉशिंग मशीन रखना चाहो वो रख सकते हैं। पीछे से पूरा यहाँ पे कवर किया हुआ है आयरन से। और यहाँ भी आप डोर्स देखेंगे तो देखिए डबल डोर आपको यहाँ पे लगा के दिए जा रहे हैं। ये जो आपका डोर है उसकी आप फिनिशिंग वगैरह देख लीजिए। अब देखिए आपके जो लिविंग डाइनिंग का जो एरिया है, स्टेयर्स के जो नीचे का पार्ट है वहाँ पे आप देखिए पूरा वुडन से यहाँ पे कवर किया गया है। आप कुछ स्टोरेज करना चाहो, कुछ अननेसेसरी सामान जो कभी कभी आपके यूज आता हो तो वैसा सामान आप इसमें रख सकते हैं। साइड में आपके लिए देखिए कितना बढ़िया यहाँ पे वुडन और ग्लास का वर्क है। कुछ बुक्स वगैरह इसमें रखनी हो या फिर अपने कुछ और आइटम्स इसमें रखने हो वो आप इजीली यहाँ पे रख सकते हो। अब देखिए किचन की बारी, और यहाँ आप देखेंगे किचन के साथ ही साइड में तो यहाँ पे एक वुडन में बढ़िया सा मंदिर तैयार किया हुआ है।
और यहाँ है आपका मॉड्यूलर किचन। अब देखिए किचन में भी प्रॉपर यहाँ पे विंडो है ताकि सनलाइट यहाँ पे प्रॉपर रहे, वेंटिलेशन किचन में प्रॉपर रहे। साइड में आपका सिंक एरिया। काउंटर टॉप की बात करूँ तो एल शेप में काउंटर टॉप है। ऊपर की तरफ प्रॉपर यहाँ पे कैबिनेट्स दिए हैं और देखिए हाइड्रोलिक आपको इसमें वर्क मिलने वाला है। चिमनी आपकी यहाँ पे ऑटोमेटिक मिलने वाली है। नीचे की तरफ देखेंगे तो जो ड्रॉअर है वो आपको देखिए सॉफ्ट क्लोजर के साथ में मिल रहे हैं। यहीं पे आपके फ्रीज के लिए जगह है। 4 BHK का ये हाउस है। आपको कैसा लगा आज का हाउस कमेंट में एक बार ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ पे आप साइड वॉल देखेंगे तो इस पे भी प्रॉपर यहाँ पे वॉलपेपर का यूज किया हुआ है। और ये जो पार्ट है आपका ऊपर की तरफ देखिए कितना खूबसूरत यहाँ तैयार किया हुआ है। अब यहाँ से आप ऊपर आते हैं तो जो लॉबी एरिया है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। पीछे की तरफ एक बेडरूम है, आगे की तरफ 2 बेडरूम है। पहले एक बार यहाँ पे जो पीछे वाला है वो देख लेते हैं। तो इस बेडरूम में भी आपको विंडो मिल जाती है बढ़िया सी। सीलिंग का काम है प्रॉपर, एक वॉल पे वॉलपेपर और अटैच आपका यहाँ पे बाथरूम एरिया है। यहीं पे आप देखिए स्टोरेज के लिए आपको स्लाइडिंग डोर के साथ में मिल जाती है वार्डरोब। ऊपर छत पे जाने के लिए यहाँ पे जो सीढ़ियाँ हैं वो आप देख सकते हैं किस तरीके की दी है, आयरन में यहाँ पे तैयार की हुई है। अब ये है आपका हाउस का थर्ड बेडरूम जो कि अटैच्ड बाथरूम के साथ में आपको मिलने वाला है, देख ही सकते हैं। और इस रूम में भी आपको एक वॉल पे वॉलपेपर, आपकी यहाँ पे वुडन की वार्डरोब और ऊपर की डिजाइन्स देखिए। और जो बाथरूम यहाँ पे है वो आपको कॉमन प्लस अटैच मिलने वाला है। साइज काफ़ी बढ़िया है, देख ही सकते हैं आप। और अब हम आ गए हैं यहाँ पे आपके लास्ट बेडरूम की तरफ, जो कि बहुत ही बढ़िया डायमेंशन के साथ मिल रहा है, बहुत ही अच्छी साइज के साथ में। और इसमें आप देखेंगे तो यार देखिए कितनी बड़ी साइज है। इसमें भी वॉलपेपर का यूज किया है और यूनिक सी यहाँ पे सीलिंग डिजाइन्स दी है।
यहाँ आप अपना LED लगाना चाहे वो इस पे लगा सकते हैं। नीचे की तरफ ड्रॉर्स दिए हैं और अटैच आपका dressing area, bathroom sorry dressing area है यहाँ पे। देखिए बढ़िया सी वार्डरोब्स दी है साइड में, सामने की तरफ मिरर लगा हुआ है। तो इस घर में आपको स्टोरेज की तो कहीं कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। साथ ही यहाँ पे है आपकी बालकनी और यहाँ भी डबल डोर आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। बालकनी में आप देखेंगे तो वुडन फिनिश के साथ में आपको यहाँ पे टाइल वर्क मिलने वाला है। सामने की तरफ आप देखिए ग्रिल्स एंड ग्लास बहुत ही बढ़िया और सुंदर। ऊपर की डिज़ाइन से एक बार देख लीजिए। और यहाँ से बालकनी से आप एक बार जो सराउंडिंग एरिया है आसपास का वो देखिए। अब एक बार आपको छत पे लेके चलता हूँ, वहाँ से भी जो आसपास का एरिया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया, प्रॉपर्टी आज की पसंद आई तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और आ जाइए मेरे साथ छत पे। छत पे आप आते हैं तो कुछ इस तरीके की आपकी यहाँ पे छत है। 17.5 बाई 75 की डायमेंशन का आज का ये घर। और आसपास आप देख लीजिए एक बार बसावट कंप्लीट यहाँ पे प्रॉपर बसावट यहाँ पे आपको मिल जाती है। उम्मीद है दोस्तों प्रॉपर्टी आज की आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कर दीजिए वीडियो, और हम मिलते हैं आपसे फिर और एक नई वीडियो में नई प्रॉपर्टी के साथ। Thank you.